नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का i b gs center में स्वागत है। जो इस चैनल पे नए हो दोस्तों, उससे सब वो सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरीके इस तरीके का वीडियो आप तक जल्दी पहुँचे। दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं UP CTET C TET second phase admit card कब तक आएगा दोस्तों, और सी टेट में क्या लेकर जाना है। अब हम पहले खबर पे बात करते हैं दोस्तों, C TET second phase admit card कब तक आएगा। तो दोस्तों, C TET second admit card second phase का एडमिट कार्ड आज अर्थात 27 तारीख के 12 बजे के बाद आने की संभावना है, नहीं तो 28 तारीख को download pre admit card download होगा दोस्तों, क्योंकि अब भी पता चला है 30 से लेके 3 तक छुट्टियां हैं दोस्तों, जिसके कारण एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा और एडमिट कार्ड भी जारी नहीं हो सकता। जैसा कि हमें पता है कि एडमिट कार्ड एग्ज़ाम के सात दिन, प्री एडमिट कार्ड एग्ज़ाम के सात दिन पहले जारी होता है दोस्तों। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि 27 के 12 बजे के बाद, नहीं तो 28 तक प्री एडमिट कार्ड जारी होने का संभावना है दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं सी टेट में क्या लेकर जाना है, सी टेट में क्या लेकर जाना है और क्या लेकर नहीं जाना है। सी टेट में दोस्तों हमें लेके जाना है एक फ़ोटो आईडी, एक आईडी जिसमें फ़ोटो लगा लगा हो, जैसे PAN card, Aadhaar card, ड्राइवरी लाइसेंस इत्यादि। और दोस्तों पेन लेके जाना है साथ में, चाहे वो नीला हो चाहे वो काला हो दोस्तों। अगर आप डायबिटीज़ के मरीज़ हैं दोस्तों तो आप ट्रा, ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन में जैसे चॉकलेट, फल इत्यादि को आप ले जा सकते हैं दोस्तों। और क्या लेके नहीं जाना है दोस्तों, आपको कैलकुलेटर नहीं लेके जाना है, हाथ की घड़ी पहन के नहीं जाना है दोस्तों, ईयरफोन, हेडफोन नहीं लेके जाना है, कोई ऐसा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट भी नहीं लेके जाना है, और कैलकुलेटर भी कैलकुलेटर को भी नहीं लेके जाना है दोस्तों। ये सब चीज़ें आपको अपने साथ में नहीं लेके जाना है।